Very good afternoon to all of students. कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, टॉपिक्स आपको अच्छे समझ आ रहे होंगे। आपके लगातार कमेंट्स मुझे मिल रहे हैं और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हर कमेंट का मैं रिप्लाई कर पाऊँ। आ, ये जो भी mocktestpaper रन कराए जा रहे हैं ये सी पी क्यू एस से ही सारे क्वेश्चंस पे किए जा रहे हैं। वीडियोस को भी वॉच करते रहेंगे और यहाँ से mocktestpaper को भी अटैम्प्ट लेते रहेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपकी प्रिपरेशन क्या चल रही है। इस मॉक टेस्ट को अगर नंबर दो नाम दे दिया जाए तो कोई गलत बात नहीं होगी, क्योंकि लास्ट टाइम यानी कल के दिन ही आपने एक mocktest अटेम्प्ट लिया जो 2022 पर कम्प्लीटली बेस्ड था। ये ग्रुप टू के लिए फॉर्म किया जा रहा है, याद रखेंगे इस बात को। और मैं बार-बार एक ही बात को रिपीट कर रहा हूँ कि आपको कंसेप्ट से ज़्यादा कैलकुलेशन पर ध्यान देना है, क्योंकि मेरे पास जो भी लास्ट ईयर के फीडबैक हैं वो सब आप देख सकते हैं कमेंट सेक्शन में, आपको देखने को मिल जाएंगे। चलिए आज की क्लास की शुरुआत करते हैं इस क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर वन जो अपने पास आ रहा है वो बोल रहा है find the ratio of thirty days to thirty six hour. Thirty days और थर्टी सिक्स आवर के बीच का रेशियो जनरेट करना है। अब एक चीज़ तो आपको इतनी समझ आती है कि क्वांटिटी सेम होनी चाहिए, मैं मीन्स जो यूनिट है वो सेम होना चाहिए। यहाँ पर क्या चल रहा है डेज, जबकि यहाँ पर क्या चल रहा है आवर। या तो आवर को डेज में कन्वर्ट कर लें या फिर डेज को आवर में कन्वर्ट कर लें। खूब बात समझ आती है। One day equals to twenty four hour, ये कोई बहुत हाई लेवल ऑफ साइंस नहीं है। तो यहाँ पर जो थर्टी डेज हैं इससे ये पता चल रहा है कि अगर इसमें हम ट्वेंटी फोर का मल्टीप्लाई करा दें तो फिर ये भी आवर में कन्वर्ट हो जाएगा और ये आवर में ऑलरेडी आपको देखने को मिल रहा है। कुछ कैंसिल होता है शायद, तो थर्टी सिक्स से कैंसिल होगा, सिक्स फोर जा, कुछ और भी कैंसिल हो सकता है, सिक्स फाइव जा, now four into five ratio one, four five जा twenty ratio one, then which option is correct? Option A is correct. Next question की तरफ हम लोग रुख करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। In a computer lab there are three computers for every six student, यानी हर सिक्स स्टूडेंट्स के लिए कितने कंप्यूटर हमारे पास अवेलेबल हैं? थ्री कंप्यूटर्स हमारे पास अवेलेबल हैं। फिर बोला है how many computers will be needed for twenty four students, कितने सिक्स को कितने में कन्वर्ट करने की बात की जा रही है? ट्वेंटी फोर में। कितने का मल्टीप्लाई कराना चाहिए? फोर से। तो यहाँ पर भी हमको कितने से मल्टीप्लाई कराना चाहिए? फोर से। तो यहाँ कितना हो जाएगा? ट्वेल्व, यानी ट्वेंटी फोर स्टूडेंट्स के लिए हमें कितने कंप्यूटर की रिक्वायरमेंट है? ट्वेल्व कंप्यूटर की रिक्वायरमेंट है। याद रखेंगे ग्रुप वन, ग्रुप वन और ग्रुप टू ये दोनों ही लोग इन mocktestpaper को अटेम्प्ट ले सकते हैं। ग्रुप थ्री में कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा हाई होगी, तो याद रखेंगे उसमें डेसिमल के बाद लास्ट ईयर भी स्टूडेंट्स ने group one, group two, group three, three से एक कुछ खास मुझे फीडबैक नहीं मिल पाया था, आ, लेकिन ग्रुप वन और ग्रुप टू से जितना कंसेप्ट था सारा कंसेप्ट सेम था और क्लियर कट समझ आ रहा था।
एक फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, daughter's present age is two by five in the comparison of her mother. तो daughter's present age is two by five, तो डॉटर की प्रेजेंट एज उसकी मदर की प्रेजेंट एज का क्या है, टू बाई फाइव है। हमने मान लिया कि जो मदर की प्रेजेंट एज है, हमने माना कि जो मदर की प्रेजेंट एज है वो एक्चुअल में एक्स है, तो फिर जो डॉटर की प्रेजेंट एज होगी, क्या कहा, जो डॉटर की प्रेजेंट एज होगी वो कितनी हो जाएगी, टू अपॉन फाइव एक्स। फिर क्या बात कही जा रही है, कहा जा रहा है एट ईयर्स लेटर, आठ साल के बाद, आठ साल के बाद में क्या हो रहा है, आठ साल के बाद में क्या हो रहा है, जो एज है, age of the daughter will be one by two in the age of her mother. अब अगर डॉटर की करंट एज ये देखने को मिल रही है तो after eight years, after eight years आपको ये बात खूब समझ आती है कि two upon five x plus eight ये और यहाँ से एक्स। बोला जा रहा है कि जो डॉटर की एज है, जो डॉटर की एज है वो अपनी मदर की एज का जस्ट हाफ हो जाएगा, तो मतलब वन बाई टू। मुझे लगता है इसको सिंप्लीफाई कर लेना चाहिए तो शायद बात बन जाएगी। यहाँ से देखने को मिलता है four upon five x plus sixteen equals to x plus eight. थोड़ा और बेहतर तरह से यहाँ से पता चलता है four upon five x minus x equals to minus eight. यहाँ से इसको और सिंप्लीफाई करते हैं, then we get the x upon five equals to minus eight. Cancel minus to minus and finally we get x equals to x equals to forty years. Find out the mother's present age. Mother की प्रेजेंट एज हमने कितनी मानी थी, एक्स मानी थी, और यहाँ से कितनी एक्स की वैल्यू आ रही है forty. Then we get the option B is correct. अब इसी क्वेश्चन को हम लोग शॉर्ट ट्रिक से समझने का प्रयास करेंगे। ये जो बोला जा रहा है daughter's present age is two by five, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर आ जाती है मदर, यहाँ पर आ जाते हैं डॉटर। ये एक्चुअल प्रोसेस है, सभी लोग बोले थे डिटेल में समझाइए, एक्स मेथड से समझाइए, ये उस मेथड से समझाया हुआ है। अब इधर समझेंगे। बोले daughter's present age is two by five. Two by five का मतलब क्या है, मतलब माता जी की जो एज है वो पाँच साल, मतलब ऐसा प्रेडिक्ट कर लेते हैं, और जो डॉटर है वो टू ईयर्स। फिर क्या कहा जा रहा है, बोला है after the after eight years later, आठ साल के बाद में माता दो डॉटर एक, इन दोनों का जो डिफरेंस आ रहा है वो कितना आ रहा है थ्री, इन दोनों का जो डिफरेंस आ रहा है वो कितना आ रहा है वन, वन का मल्टीप्लाई इधर और थ्री का मल्टीप्लाई इधर। हमको जो अभी नया आउटपुट देखने को मिलता है यही हमारे काम का है। मल्टीप्लिकेशन के बाद में ऊपर वाली वैल्यू हमारे लिए बेकार हो जाती है। कितना आ रहा है फिफ्टीन, यहाँ से कितना आ रहा है सिक्स, यहाँ से कितना आ रहा है टू, यहाँ से कितना आ रहा है वन।
यहाँ से जब हमने इसको सिंप्लीफाई किया तो हमें कुछ देखने को मिलेगा, ये यहाँ पर एरर है बच्चा, ये नहीं, थ्री का जब वन का मल्टीप्लाई फाइव से होगा then we get the five two, और जब थ्री का मल्टीप्लाई होगा then we get the three to जा सिक्स एंड थ्री। दोनों का जो डिफरेंस निकल रहा है वो कितना निकल रहा है, दोनों का डिफरेंस वन रेशियो वन का जनरेट हो रहा है। जबकि आप इस बात को बेहतर तरह से समझ रहे हैं कि यहाँ पर जो वेरिएशन अपने पास है वो एट ईयर्स का है। आठ साल के बाद ही तो कहा जा रहा है कि जो रेशियो होगा वो टू रेशियो वन होगा, तो इनका एट हमारे वन के इक्वल है, इनका एट हमारे वन के इक्वल है। अब पूछा जा रहा है कि मदर की प्रेजेंटेज क्या है, तो मदर की प्रेजेंटेज ये हमारे पास आफ्टर मल्टीप्लिकेशन फाइव आई थी। अगर हमारा एक इनके आठ के बराबर है तो हमारा पाँच इनके चालीस के बराबर होगा। Then which option is correct, option B is correct. मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the age of Arzoo and Arnav are in the ratio of, अच्छा आरजू दे दिए गए हैं और अर्नव दे दिए गए हैं। अर्नव, इन लोगों की जो एज है वो इलेवन रेशियो थर्टीन है। After seven years the ratio will be twenty ratio twenty three. यहाँ पर वेरिएशन टू का आ रहा है, यहाँ पर भी वेरिएशन थ्री का आ रहा है। तो मल्टीप्लिकेशन के बाद में जो अभी हमको देखने को मिलता है वो न्यू ऑब्जेक्ट क्या देखने को मिलेगा, इस थ्री का मल्टीप्लाई इधर होगा, अपोजिट मल्टीप्लाई होता है, इस बात का खास ख्याल रखना। यहाँ से थर्टी थ्री मिल जाता है, थर्टी नाइन मिल जाता है, फोर्टी मिल जाता है और फोर्टी सिक्स मिल जाता है। अगर हम दोनों का डिफरेंस देखते हैं तो डिफरेंस सेवन रेशियो सेवन, मगर यहाँ पर क्या लिखा गया, सेवन ईयर्स लेटर, सात साल के बाद, यानी यहाँ पर जो रेशियो जनरेट हो रहा है वो आफ्टर सेवन ईयर सेवन। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा वन इनके वन के इक्वल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। What is the difference in years between their age, उनकी उम्र में कितने सालों का अंतर है, तो भैया वन इक्वल्स टू वन के है, तो मतलब अर्नव आरजू जो है वो थर्टी थ्री ईयर्स ओल्ड हैं, अर्नव जो है वो थर्टी नाइन ईयर्स ओल्ड हैं, तो दोनों की एज में कितने का वेरिएशन आ रहा है, सिक्स ईयर्स का। यानी which option is correct, option option C is correct. Which option is correct, option C is correct. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग रुख करते हैं। इसको मैनुअली भी आप प्रोसीड कर सकते हैं, मुझे नहीं लग रहा है कि मैनुअली कोई, कोई दिक्कत होगी। फिर बोल रहा है ए, अगर मैनुअली इसको प्रोसीड करेंगे तो मैनुअली प्रोसीड करने का जो प्रोसेस होगा वो क्या चला जाएगा, यानी जो हमने अर्नव, जो आरजू की हमने एज ली हुई है वो आरजू की एज आ जाएगी इलेवन के, कितनी आ जाएगी, इलेवन के। और फिर जो अर्नव की एज आ जाएगी, अर्नव की एज कितनी आ जाएगी, वो आ जाएगी थर्टीन के। कल इस टाइप का वो एक जो डाउट सीज़न हुआ था लास्ट टाइम पर, उस डाउट सीज़न में देखना भी लेटेस्ट में एक दो दिन पहले ही मैंने वीडियो अपलोड किया, उसमें इस टाइप के क्वेश्चंस बताए हुए हैं। तो ये ऑलरेडी मेरी वीडियो सही है और ये आप देख सकते हैं सी पी क्यू एस से क्वेश्चन पिक किया गया है। मतलब वीडियो प्रॉपर चैनल पर काम कर रहे हैं, कंसेप्ट एक एक आपको देखने को मिलेगा, बस थोड़ा सा आपको फोकस करना होगा। बाकी इलेवन के plus seven upon thirteen के प्लस सेवन इसका टू, ये जो भी आपके सामने न्यू रेशियो जनरेट हो रहा है, ये क्या जनरेट हो रहा है, ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी थ्री। आगे प्रोसीड करना, हालांकि मुझे ये मेथड थोड़ा सा ज़्यादा सुटेबल लगता है और मैं आपको सजेस्ट भी करूंगा कि आप इसे ही फॉलो करें। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। Are a four hundred five metre long train is running. अच्छा देखो यहाँ पर जो यूनिट है, सबसे पहले यूनिट पर ध्यान देना है। यहाँ पर जो यूनिट है वो मीटर में और यहाँ पर क्या है, किलोमीटर पर सेकंड। सबसे पहले मैं क्या करना होगा, इसको मीटर पर सेकंड में लाना होगा। किलोमीटर से मीटर पर सेकंड में लाने के लिए क्या करते हैं, फाइव अपॉन एटीन, नाइन टू जा नाइन सेवन जा, then we get thirty five upon two metre per second. इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि दो सेकंड में रन करता है कितने मीटर, थर्टी फाइव मीटर। ठीक है, बोला है in how much time it will cross a tunnel two hundred eighty five. एक टनल को पार करेगा जिसकी एक्चुअल में लेंथ कितनी है टू हंड्रेड एट्टी फाइव मीटर, जबकि ट्रेन खुद कितनी लंबी है फोर हंड्रेड फिफ्टीन। तो फाइव फाइव then carry one, आठ एक नौ एक दस कैरी वन नाइन हंड्रेड। कितना जनरेट हो रहा है, नाइन हंड्रेड। तो अभी हमको क्या करना है, नाइन हंड्रेड को हम ईजिली अटेम्प्ट ले सकते हैं। नाइन हंड्रेड को ईजिली अटेम्प्ट, यार ये कुछ एरर है यहाँ पर, फाइव फाइव ज़ीरो टेन, ये सेवन आएगा, नाइन नहीं आएगा, कितना आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। कितना आ जाएगा, सेवन। अब ये जो लेंथ है ये कितना है, सेवन हंड्रेड। अब सेवन हंड्रेड को हमें पता करना है कि कितने सेकंड में क्रॉस करेगा। अब ज़रा ध्यान देंगे, पैंतीस मीटर को क्रॉस करता है दो सेकंड में, तो एक मीटर क्रॉस करेगा दो बटा पैंतीस यानी two upon thirty five seconds में। अब यहाँ से हमको लाना है कितना, सेवन हंड्रेड। बोथ साइड किससे मल्टीप्लाई करा दिया, सेवन हंड्रेड से। क्या देखने को मिलता है, two upon thirty five into seven hundred, thirty five two जा, then finally we get the forty seconds. Simplify करना, फोर्टी सेकेंड आपको देखने को मिलेगा, option A is correct. Next question की तरफ रुख करते हैं। A can do a bit of work in twenty five days.
यानी ए का अगर एक दिन का कार्य देखें, क्या कहा, ए का अगर एक दिन का कार्य देखें तो एक दिन का कार्य कितना हो जाता है, one upon twenty five work, ठीक है। फिर अगर हम बी का एक दिन का कार्य देखें, क्या कहा, which B can complete in twenty days, तो बी का अगर हम देखें एक दिन का कार्य तो कितना हो जाता है, वन अपॉन ट्वेंटी वर्क, ठीक है। फिर कह रहा है both together labour for five days, दोनों मिल करके काम करते हैं पाँच दिन, तो भैया one upon twenty five plus one upon twenty, क्या कहा, one upon twenty five plus one upon twenty, ये कितने दिन का काम निकलेगा, ये एक दिन का काम निकलेगा इन दोनों का। हमें कितने दिन का काम निकालना है, हमको पाँच दिन का काम निकालना है, क्योंकि ये दोनों लोग पाँच दिन मिल करके काम कर रहे हैं, फाइव डेज टुगेदर। तो इसका मतलब क्या हुआ कि फाइव से बोथ साइड हो जाता है मल्टीप्लाई। मुझे लगता है हंड्रेड एलसीएम आ जाएगा और यहाँ से देखने को मिलेगा फोर प्लस फाइव। यहाँ से क्या पता चल जाता है, five into nine upon hundred, nine upon twenty. क्या कहा, नाइन अपॉन ट्वेंटी। पाँच दिन में कितना काम हो गया है, nine upon twenty work complete हो गया है। अब पूछ रहा है रिमेनिंग वर्क, पूछ रहा है रिमेनिंग वर्क कितने, how long will be take to complete if a leave off, how long will take to complete the remaining work. पूछ रहा है रिमेनिंग वर्क जो है वो कितने समय में कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहले रिमेनिंग वर्क जो बच रहा है वो देख लेते हैं। यानी टोटल वर्क ट्वेंटी था जिसमें नाइन वर्क कंप्लीट हो चुका है, तो जो रिमेनिंग वर्क है, रिमेनिंग वर्क वो बच्चा कितना बचेगा, मुझे लगता है one minus nine upon twenty, finally we get eleven upon twenty, इतना रिमेनिंग वर्क हमारे पास बचेगा। फिर क्या बोल रहा है, फिर बोल रहा है कि अब ये बी से कंप्लीट कराना है। बी का एक दिन का काम हमको पता है एक बटे बीस है, तो भैया ये, ये, ये देखो जरा, ये बी का एक दिन का जो काम है, इधर जरा ध्यान देंगे, बी का एक दिन का जो काम है वो एक बटा बीस, हमको चाहिए क्या, ग्यारह बटा बीस, कितने से मल्टीप्लाई करा दिया जाए, इलेवन से। तो जैसे ही बोथ साइड इलेवन से मल्टीप्लाई कराते हैं हमको क्या देखने को मिलता है, इलेवन अपॉन ट्वेंटी वर्क। इसका मतलब ये हुआ कि बी अकेला उस कार्य को कितने दिन में कर पाएगा, ग्यारह दिन में कर पाएगा। हालांकि इसको क्या करना है, टाइम एंड वर्क का वीडियो वॉच करना, और उसको मैंने ट्रिक से बताया हुआ था, तो ट्रिक से बताने के बाद में एक बार ट्रिक से भी देख लेते हैं तो समझ में ईजिली आ जाना चाहिए। हमारे पास टोटल टास्क नहीं है, टोटल टास्क नहीं है, अगर टोटल टास्क किसी तरह से पता कर लें तो बात बन जाएगी। तो मैंने कहा था कि डेज का जो एलसीएम होता है वही असल में टोटल वर्क होता है, यानी एलसीएम ऑफ डेज, क्या कहा, एलसीएम ऑफ डेज एलसीएम ऑफ डेज ये किसके इक्वल होता है? ये होता है टोटल वर्क। किसके इक्वल होता है? टोटल वर्क के। तो चलो देख लेते हैं, 20 और 25 का एलसीएम हो गया 100, ये बात तो सही है, 100 कार्य करना है। ए 25 दिन में करता है तो ए एक दिन में 4 कार्य करता है, एक दिन में 4 कार्य कौन कर रहा है? ए कर रहा है। फिर बी 20 दिन में कार्य करता है, मतलब बी एक दिन में कितना काम कर रहा है? 5 कार्य कर रहा है। तो अगर हम पूछें एक दिन में कार्य हो कितना रहा है, तो एक दिन में कार्य हो रहे हैं 9। कितने कार्य हो रहे हैं? 9 कार्य हो रहे हैं। जरा ध्यान से समझना भैया, 5 दिन दोनों मिल करके कार्य करते हैं, तो 5 दिन जब दोनों लोग मिल करके कार्य करेंगे तो इसका मतलब ये होगा कि जब एक दिन में 9 कार्य हो रहे हैं तो 5 दिन में 45 कार्य हो जाएंगे। कितने कार्य हो जाएंगे? 45 कार्य। तो बचे कितने कार्य करने के लिए? तो बच्चा रिमेनिंग वर्क जो है वो 55 वर्क बच रहा है। कितना बच रहा है? 55। अगर बी, बी से पूछ रहा है बी कितने दिन में कर लेगा, तो बी अगर एक दिन में 5 कार्य कर रहा है तो 11 दिन में 55 कार्य कर लेगा। वो लोग कर पाएगा या नहीं कर पाएगा? यही है फाइनल आंसर। तो आपको ये थोड़ा सा ज़्यादा इजी लग रहा होगा, लेकिन अभी आपने देखा कि इसको बहुत शॉर्ट में कंप्लीट कर दिया और तुमको समझाने में थोड़ा समय भी लग रहा है। एक बार इस पर कमांड हो जाएगी तो फिर ईजिली आप चीज़ों को कैच कर पाएंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। A is 30% more efficient than B. A क्या है? ए 30% ज़्यादा एफिशिएंट है किसके कंपैरिजन में? बी के कंपैरिजन में। फिर बोल रहा है how much time will they working together take to complete a job which A alone would have done in 23 days. अच्छा, तो ratio of time taken by A and B, क्या कहा? रेशियो ऑफ टाइम। देखो यहाँ पर जो एफिशिएंसी दी गई है, समझने का प्रयास करेंगे। ये ए रहे, ये बी रहे, यहाँ पर गिवन क्या किया गया है? एफिशिएंसी, यानी ए की एफिशिएंसी अगर, अगर बी की एफिशिएंसी 100 है तो ए की एफिशिएंसी कितनी चली जाएगी? 130, because 30% more efficient. ठीक है, अभी जो डाउट सीजन हुआ उसको देखना, उसमें इस टाइप के क्वेश्चंस बताए हुए हैं। तो अगर हम एफिशिएंसी और टाइम, क्योंकि आप जानते हैं capacity is inversely proportional to the time और time is inversely proportional to the capacity, तो यहाँ पर कितना आ जाता है? 100 आ जाता है। यहाँ पर कितना आ जाता है? 130 आ जाता है। आप जानते हैं जब एफिशिएंसी कार्यक्षमता बढ़ती है तो दिन कम होते हैं और जब दिन बढ़ते हैं तो कार्यक्षमता कम होती है। अगर इसका रेशियो निकाल लें तो बच्चा रेशियो कितना आ जाएगा? टेन रेशियो थर्टीन आ जाएगा। अब आगे क्या बोल रहा है? कह रहा है how much time will they working together take to complete a job which A alone could have done in 23 days. अच्छा, ए अकेला कितने दिन में कंप्लीट कर पा रहा है? ए अकेला 23 डेज में कंप्लीट कर पा रहा है, तो पूछ रहा है कि दोनों मिलकर के कितने दिनों में कंप्लीट कर लेंगे। तो ठीक है भाई, बात खूब समझ आती है। मान लेते हैं कि बी जो है एक्स डेज में इसको कंप्लीट कर लेगा। कितने डेज में? एक्स डेज में। तो एक रेशियो तो हमको ए और बी का ये पता चल रहा है, प्रोपोर्शनल पर आ जाते हैं और यहाँ से हमको पता चलता है कि ए का उसने दे रखा है 23 डेज में अकेले कंप्लीट कर रहा है, तो बी का हमने मान लिया कि वो एक्स डेज में कंप्लीट करेगा। अब मुझे लगता है शायद अभी आपको चीज़ें ज़्यादा बेहतर तरह समझ आ रही होंगी। इसको हम लिख सकते हैं ten upon thirteen equals to twenty three upon x, थोड़ा और बेहतर तरह से x equals to twenty three into thirteen upon ten. और जब इसको हमने सिंप्लीफाई किया तो थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन, कैरी थ्री चला जाएगा, we get the two twenty nine upon ten. मैं उम्मीद करता हूँ कि ये सोल्यूशन जो भी आप देख पा रहे हैं ये आपको बेहतर तरह से समझ आ रहा है। अब ए का ये two twenty nine upon ten आया है। अभी ए का जो एक दिन का कार्य है, ए का जो एक दिन का कार्य है वो कितना जा रहा है, वन अपॉन ट्वेंटी थ्री। ये किसका है? ए का एक दिन का कार्य है। तो फिर बी का जो एक दिन का कार्य जाएगा वो कितना चला जाएगा? तो भैया बी का एक दिन का कार्य चला जाएगा ten upon two nine nine. क्या कहा? Ten upon two nine nine. तो ए प्लस बी का जो एक दिन का कार्य जाएगा वो कितना चला जाएगा बच्चा? ये और ये दोनों क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। आपको देखने को मिलेगा one upon twenty three plus ten upon two twenty nine. अभी एलसीएम आप जानते हैं, आप जानते हैं ट्वेंटी थ्री का जब थर्टीन में मल्टीप्लाई करा then we get the two twenty nine. तो अगर इसका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम लेने पर कितना आ जाता है, टू ट्वेंटी नाइन ही आ जाता है। और यहाँ से अगर हम देखते हैं तो टू ट्वेंटी नाइन से जब हमने डिवाइड करा दिया तो हमें फाइनली twenty three, two twenty nine तो यहाँ से टेन मिलता है, जबकि हमने ट्वेंटी थ्री से डिवाइड कराया then we get the thirteen. तो ओवरऑल जो हमको टोटल आउटपुट मिल रहा है वो कितना मिल रहा है, वो मिल रहा है twenty three upon two nine nine. और अगर ये बात सही है तो ये कैंसिल भी हो जाएगा, और जब ये कैंसिल होगा तो ये हमको आउटपुट में देगा क्या, वन अपॉन थर्टीन। कितना दे देगा, वन अपॉन थर्टीन। कितने दिनों में कंप्लीट कर लेंगे, तो तेरह दिनों में कंप्लीट कर लेंगे। हालांकि अगर इसी क्वेश्चन को फिर मैं एक बार आपको सॉल्व करके दिखाऊं अपनी ट्रिक से तो बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा। फिलहाल मैं उम्मीद करूंगा कि आप इसको ट्रिक से अटेम्प्ट लेने की कोशिश करेंगे। In case you, if you have any problem then feel free to write your comment on the comment section. एक यहाँ से ये देखते हैं पी डब्ल्यू, कमेंट सेक्शन में देखना, उसमें कुछ लोगों ने कहा था कि आपने क्रेडिट कार्ड के कुछ क्वेश्चंस नहीं बताए हैं। क्रेडिट कार्ड वाले जो क्वेश्चंस हैं वो एक्चुअली ये वाला टॉपिक पढ़ाया हुआ था और इस टॉपिक को ध्यान से पढ़ना, यहाँ से क्वेश्चंस निकलेंगे। वीडियो कौन से नंबर की है मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। यहाँ पर पी डब्ल्यू का मतलब है प्रेजेंट वर्थ। क्या कहा? पी डब्ल्यू का मतलब क्या है? पी डब्ल्यू का मतलब क्या है? प्रेजेंट वर्थ। क्या है? Present worth.
प्रेजेंट वर्थ, और ये पी डब्ल्यू का मीनिंग है। अब ये एक्चुअली क्या कंसेप्ट है, इस कंसेप्ट को हम लोग वीडियो में देख चुके हैं, क्योंकि ये यहाँ पर mocktest चल रहा है तो इसलिए उसकी चर्चा मैं नहीं करूँगा। सीधे जो हम लोग फॉर्मूला अप्लाई करेंगे पी डब्ल्यू के लिए, तो प्रेजेंट वर्थ इक्वल्स टू आपके पास चला जाएगा hundred into amount whole upon hundred plus R into T. क्या कहा? Hundred into amount upon hundred plus R into T, सब गिवन है। हंड्रेड अमाउंट कितना जा रहा है? नाइन नाइन टू ज़ीरो, लिख क्यों नहीं देते हैं, whole upon hundred plus R into T. R rate आपको पता है पर एनम चल रहा है एट परसेंट है और ईयर्स कितना है थ्री है, एट थ्री जा कितना हो जाता है ट्वेंटी फोर। तो ओवरऑल जब हम इसको देखते हैं तो हमको कितना देखने को मिल रहा है, हमको देखने को मिल रहा है hundred into nine nine two zero whole upon one hundred twenty four. कितना? वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। जब इसको आप पूरा कैलकुलेट करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे, आपको वहाँ पर कैलकुलेटर अलाउ नहीं होगा, आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो आपको पूरा कैलकुलेट करने के बाद में देखने को मिलेगा एट थाउजेंड। कितना देखने को मिल जाएगा? Eight thousand. Which option is correct? Option B is correct. एक नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ फिर बढ़ते हैं। If thirty six man can do a piece of work in twenty five days, तो मैंने ये वाला कंसेप्ट बता रखा है कि आपको M one D one man into days equals to M two D two man into days. Thirty six man जो हैं, ये थर्टी सिक्स आ गया, डेज कितना कवर कर रहे हैं? ट्वेंटी फाइव कवर कर रहे हैं। इक्वल्स टू एम टू की वैल्यू हमारे पास क्या है? एम टू की वैल्यू फिफ्टीन है, तो डी टू की वैल्यू हमारे पास यही तो पता करना है। यहाँ से फाइव थ्री जा फाइव फाइव जा थ्री से कैंसिल किया, then twelve. Which option is correct? Option D is correct. एक लास्ट क्वेश्चन अपने पास बच रहा है। A vendor bought six orange for rate ten rupees, दस रुपए में छः संतरे खरीदता है and sold them at four for rate six, find the loss और गेन परसेंटेज। उसको कितने परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है या कितने परसेंट का लॉस हो रहा है, हमको ये पता करना है। ठीक है, देखते हैं भाई। सिक्स ऑरेंज परचेस करता है कितने रुपए में? टेन रुपीज़ में। टेन रुपीज़ में सिक्स ऑरेंज परचेस कर रहा है। अब कितने के बेच रहा है, कितने का बेच रहा है भाई? छः रुपए में सिक्स, चार संतरे बेच रहा है छः रुपए में। कितने रुपए में? छः रुपए में। तो सबसे पहले नंबर ऑफ ऑरेंज बॉट्स हम पता कर लेते हैं कि कितने संतरे उसने खरीदे हैं। क्या कहा? कितने संतरे उसने खरीदे हैं। तो संतरा कितने संतरे उसने खरीदे, इसके लिए हम क्या करेंगे, सिक्स और फोर का एलसीएम ले लेंगे। तो LCM of सिक्स एंड फोर कितना मिल जाता है, ट्वेल्व मिल जाता है। फिर बोल रहा है, फिर बोल रहा है फाइंड द लॉस और गेन। लॉस और गेन का मतलब क्या है, जब क्रय मूल्य ज़्यादा होगा यानी कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस, दो चीज़ें। अगर सेलिंग प्राइस हमारी ज़्यादा है कॉस्ट प्राइस के कंपैरिजन में तो क्या होगा, प्रॉफिट होगा, अदरवाइज हमको क्या होगा, लॉस होगा। यानी सेलिंग प्राइस हमारी जो है वो कम है, कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है तो क्या होगा, लॉस होगा। तो यहाँ से जब हम लोग सीपी जनरेट करेंगे तो सीपी हमारे पास क्या जनरेट हो जाएगा, सीपी जनरेट हो जाएगा ten upon six into twelve. क्या कहा, ten upon six into twelve. भैया बारह संतरे उसने कुल मिलाकर के खरीदे हैं। अब बारह संतरे जो खरीदे तो जब छः संतरे खरीदे तो दस रुपये में छः, देखो एक दस और एक छः, ये खरीदने वाला है, ये सीपी जा रहा है, ये एसपी जा रहा है। तो सीपी के लिए ten upon six into twelve कितना आपको जनरेट होता हुआ दिखेगा, ट्वेंटी। और यहाँ से जब एसपी की हम लोग बात कर रहे होंगे तो एसपी हमें कितना दे, देखने को मिलेगा, एसपी हमको कितना देखने को मिलेगा भाई, एसपी हमको देखने को मिलेगा six upon four into twelve, then we get the eighteen. अब सिक्स ये कहाँ से आया ये भी आपको समझ आ रहा है। और आपका जो सेलिंग प्राइस है, सेलिंग प्राइस में दस रुपये का खरीदा, छः रुपये में बेचा, मतलब कितना कम हो गया, मतलब चार कम हो गया, तो अपॉन फोर इंटू ट्वेल्व। अब अगर हम यहाँ से देखते हैं तो भैया यहाँ से पता चल रहा है कि बीस रुपये में खरीद रहा है, अठारह रुपये में बेच रहा है, कितने रुपए घाटे पर चल रहा है, दो रुपये घाटे पर चल रहा है। इसका मतलब कि अगर हम परसेंटेज निकालेंगे तो हमको हमेशा लॉस होगा, और लॉस होगा तो लॉस जनरेट करने के लिए क्या होगा, जो भी लॉस हुआ है वो अपॉन जो भी हमारे पास कॉस्ट प्राइस था वो ट्वेंटी इंटू हंड्रेड, तो कुल मिलाकर के उसको कितने परसेंट का लॉस हो जाएगा, ट्वेंटी परसेंट का लॉस हो जाएगा। कितने परसेंट का लॉस होगा, ट्वेंटी परसेंट का लॉस होगा। तो यहाँ से टेन परसेंट का लॉस होगा। यार ये इसको कैंसिल करेगा, then we get the ten, एक जीरो से एक जीरो ये कैंसिल होगा, then we get the ten ten ten. तो कितने परसेंट का उसको लॉस हो जाएगा, टेन परसेंट का लॉस हो जाएगा। अब एक काम करना है, अब देखो ये मैंने तुमको बता दिया, लेकिन अगर इस क्वेश्चन को आप मेरे मेथड से अटेम्प्ट लेंगे तो ये आपको ईजिली समझ आएगा, उसमें कहीं कोई समस्या वाली बात नहीं है। आप कोशिश करेंगे कि जो भी मैंने आपको ट्रिक्स पढ़ाई हुई हैं उन ट्रिक्स को अपने दिमाग में रखेंगे ताकि आपको प्रॉपर चैनल पर स्पीड मिल जाए, क्योंकि मैं बार-बार आपको फोर्स कर रहा हूं कि यहाँ पर आपको कैलकुलेशन तगड़ी मिलने वाली है। इसका ऑप्शन डी सही होगा। आप इसको ट्रिक्स एक बार अटेम्प्ट लेंगे और ट्रिक्स अटेम्प्ट लेने के बाद कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे कि आप अटेम्प्ट ले पा रहे हैं या नहीं ले पा रहे हैं। मेरी बेस्ट विशेष आपके साथ में, जितना भी पॉसिबल हो पाएगा मैं अभी आपके लिए पाँच छः दिनों में लगातार, अ, कोशिश करूँगा कि mocktestpaper आपके लिए ला पाऊँ। फिलहाल जो भी हो अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना नहीं भूलें। Thank you so much to all of you and as always may God bless you all.